Good morning friends, how are you? I think all are fine. हमारे जो कैंडिडेट्स हैं जिनका htet क्लियर हो गया है उनका सर्टिफिकेट से रिलेटेड मैसेज आ रहे हों और जिनके स्कोर बन रहे हैं 89 उनके आ रहे हैं कि मैम क्या अब भी स्कोर चेंज हो सकता है, क्या हम ऑब्जेक्शन अब भी लगा सकते हैं। तो इन सभी के बारे में आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक बने रखिएगा और जो आपकी अगर कोई क्वेरी रह जाती है तो आप कमेंट सेशन में बताइएगा, जितना पॉसिबल हो सकेगा आपको उसकी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। और इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेंगी teaching non teaching vacancy related, और अगर आप एजुकेशन डिपार्टमेंट से हैं तो उसकी updated information PhD admission regarding, और उसके साथ साथ अगर आप हो commerce students तो commerce की updated videos हमारे चैनल पर uploaded होती रहती हैं। तो देखो, इससे जो आपका जो ऑब्जेक्शन है, जैसा कि चेयरमैन साहब ने कर दिया था क्लियर कि रिवाइज्ड आंसर की जो है आपके रिजल्ट से पहले इसीलिए नहीं डाली गई क्योंकि जो ऑब्जेक्शन की प्रोसेस है वो चलती रहेगी। लेकिन आप आ, ये नहीं है कि आप अब ऑब्जेक्शन नहीं लगा सकते, आप लगा सकते हो और उसका जो स्कोर पॉइंट अगर इंक्रीज़ होता है तो उसका बेनिफिट सिर्फ आपको ही मिलेगा। और इसके साथ साथ आपको एक बात और ध्यान में रखनी है कि इस ऑब्जेक्शन लगाने के लिए आपके पास अगर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है और आपके बनते हैं एटी नाइन स्कोर तो आपका जो रिजल्ट्स है वो चेंज हो सकता है, बट उसके लिए वो क्वेश्चंस भी हंड्रेड परसेंट राइट होना चाहिए। और जो इसकी प्रोसेस है वो आपको भिवानी बोर्ड से पता चलेगी, इसकी प्रोसेस का फ़िलहाल हमें कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। और htet certificate कब से तक आएंगे, क्योंकि जिन कैंडिडेट्स का क्लियर हो गया है तो उनके सर्टिफिकेट क्या उनको भिवानी जाके लेके आने पड़ेंगे, इस तरह के जो है उनकी माइंड में कन्फ्यूजन है कि मैम क्या अब ये हमें भिवानी जाके लेके आने पड़ेंगे या फिर बाय पोस्ट आएंगे या हमें net से निकलवाने पड़ेंगे। तो फ़िलहाल तो देखो आप अपना रिजल्ट तो निकाल के रखिएगा, बाय इन फ्यूचर आपके काम आएगा जब तक आपका htet certificate नहीं आता है। और htet certificate आपको भिवानी बोर्ड से नहीं लेके आना होता, वो आपके एड्रेस पर बाय पोस्ट भेजा जाता है। फ़िलहाल तो यही रूल रेगुलेशन थे। अगर कोई रूल रेगुलेशन चेंज होते हैं यानी कि जल्दी लाने के लिए अगर ऑनलाइन भेजे जाएंगे तो उसके लिए भी आपके पास जो है notification डाल दिया जाएगा। लेकिन अभी तक ऐसा कोई भी notification नहीं डाला है कि भाई ऑनलाइन भेजे जाएंगे। अब तक तो जो प्रोसेस है, जैसे हमारा htet क्लियर हुआ, net क्लियर हुआ और ctet क्लियर हुआ, तो उन सभी की जो है हमारा जो सर्टिफिकेट है बाय पोस्ट आया था। और कितना टाइम लगेगा, तो वन मंथ, वन मंथ या फिर टू मंथ मैक्सिमम है, टू मंथ्स, उसमें आपका जो है htet certificate आपके घर पर बाय पोस्ट सेंड कर दिया जाता है। क्योंकि आपका जो फुल डिटेल इन्फॉर्मेशन है वो आधार कार्ड के थ्रू या आपने फॉर्म सबमिट किया था तो वहाँ पर जो एड्रेस आपने सेंड किया था उस एड्रेस के बिहाफ पे आपका जो है htet certificate आपके घर पे आ जाएगा। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और अभी जो आप है एज ए प्रूफ के लिए अपना रिजल्ट्स जो है निकाल के रखिएगा।
ताकि बाद में कोई भी दिक्कत आपको ना हो और आपको भिवानी बोर्ड जाने की ज़रूरत नहीं है। आपका सर्टिफिकेट आपके घर पे ही पहुंच जाएगा, क्योंकि कई कैंडिडेट्स के मैसेज आ रहे थे कि मैम अब भिवानी बोर्ड से जाके लेके आना पड़ेगा सर्टिफिकेट या फिर कोई और प्रोसेस है, तो ऐसा कुछ नहीं है, आपके घर पे पहुंच जाएगा। और ऑब्जेक्शन अगर आप लगाना चाहते हो, क्योंकि कई कैंडिडेट्स जो हैं बड़ा दुख होता है जब बिल्कुल जो है पीक पॉइंट पे आके आपका रह जाता है, बिल्कुल 89 स्कोर हैं कई कैंडिडेट्स के, या फिर अगर ओबीसी अदर कैटेगरी से है, हैंडीकैप्ड है तो उनके 81 मार्क्स है, तो उससे बहुत ही ज़्यादा देखो परेशानी रहती है माइंड में। लेकिन ऐसे मार्क्स नहीं बढ़ेंगे अगर आपको 100% श्योरिटी है किसी क्वेश्चन पर और आपके पास उसका प्रूफ भी है, तो आपका एक स्कोर जो है जिस क्वेश्चन पर आप ऑब्जेक्शन लगाओगे 1 या 2 पर, तो आपको 100% श्योरिटी होनी चाहिए, विद प्रूफ होना चाहिए, क्योंकि कोई भी जो है एक्सपर्ट है अपनी बात को पहले आगे रखता है और किसी दूसरे की बात को तभी एक्सेप्ट करता है अगर आपके पास उसका प्रूफ है तो, तो आपके इंक्रीज हो सकते हैं। और कई कैंडिडेट्स जिनके स्कोर्स जो है 90 अबो थे, लेकिन अगर लिस्ट में नाम नहीं आया है तो उनको भी वो उनको भी भिवानी बोर्ड जाना पड़ेगा एज ए प्रूफ। उनको वहाँ पे फुल प्रोसेस आपको जो है बता दी जाएगी कि आपको किस तरह से क्या कुछ फॉर्म फिल वगैरह किया जाना है। So thank you so much and please share and subscribe my channels. और अगर आपके कोई भी माइंड में कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.